जब द्वारिका बनने वाली थी, काफी सारे लोगों ने टेंडर दिए, बस एक का टेंडर पास हुआ था। कौन थे वो? The architect of God, Vishwakarma ji. Vishwakarma जो थे, उनका जब टेंडर पास हुआ, उनको प्रोजेक्ट दिया गया द्वारिका का, वो सबसे पहले एक थ्री डी मॉडल तैयार करके लेकर आए कृष्ण के सामने, कहते हुए कि देखिए, क्या इसमें आप कुछ रिकमेंडेशन देना चाहेंगे? कोई आइडिया, कोई सलाह, कोई एडवाइस, कुछ चेंजेस? कृष्ण कहते हैं, गोकुल की दिशा में कोई खिड़की या दरवाजा खुला मत रखना। एक आम इंसान जब ये बात सुने तो हैरान हो सकता है, परेशान हो सकता है कि कृष्ण ऐसा क्यों कह रहे हैं। जब विश्वकर्मा जी ने पूछा कि ऐसा क्यों, कृष्ण जवाब देते हैं कि मैं नहीं चाहता कि गोकुल की हवा भी मुझे छू कर जाए। हम सोचे कि गोकुल जहां से उन्हें इतना प्यार और अपनापन मिला, क्यों उसके बारे में वो ऐसा बोल रहे हैं? बट कृष्ण ये कहना चाहते हैं कि वो मेरा अतीत था। अतीत अच्छा हो चाहे बुरा हो, उससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता, क्योंकि वो अतीत है, it is past, और उसे याद करके कोई फायदा नहीं है। हमें अपने आज में जीना है और आने वाले भविष्य की तैयारी करनी है। जिस तरीके से गाड़ी में जब बैठे हैं, आगे का जो ग्लास है उसे विंडशील्ड कहा जाता है, वो काफ़ी बड़ा होता है, मगर पीछे का ग्लास बहुत छोटा है। कुछ उसी तरीके से जिंदगी में हमें पीछे कम देखना है, मगर आगे ज्यादा देखना है। दोस्तों, यहां पर कृष्ण अर्जुन को समझाते हैं कि भाई द्रौपदी वस्त्रहरण को लेकर मैं या तुम चाहकर भी अब कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि वो घटना घट चुकी है, वो हो चुका है, और जो हो चुका है उसे कोई नहीं बदल सकता। उसी तरीके से मेरी और आपकी जिंदगी में हमारा जो अतीत, हमारा जो पास्ट है, जो हो चुका है, उसे कोई नहीं बदल सकता। और इस वजह को लेकर कभी भी दुखी होना, परेशान होना, उसकी बातें करते रहना कोई मतलब नहीं है। एंड that's where हम सभी को यह जानना जरूरी है कि सच ये है कि हमें अपने आज में जीना है और आने वाले कल की तैयारियां करनी है। This is the most important thing, because क्योंकि अपना मैक्सिमम सोच जब पास्ट में चलते रहता है, ये हो गया, ऐसा हो गया, उसने वो कर दिया, उसने वैसा कर दिया, तो उस वजह से हम इतना ज्यादा टाइम वेस्ट कर रहे हैं और इतना ज्यादा एनर्जी वेस्ट हो रहा है ऐसी सोच में कि जिसका कोई फायदा ही नहीं है। And that's where you need to understand this कि हमें आज में जीना है, सिर्फ फ्यूचर पे फोकस करना है, पास्ट को भूल जाइए, बिकॉज जो हो चुका है वो हार को, वो बुरे दिनों को जितना ज्यादा हम याद करेंगे उतना ज्यादा हम उसे अपने प्रति आकर्षित भी करते रहते हैं।